सो है गाइस, स्वागत है आपका एक बार फिर से आप ही के यूट्यूब चैनल में। और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे जयप्रकाश पावर वेंचर लिमिटेड और साथ में डिस्कस करेंगे जेपी एसोसिएट्स को लेकर। तो दोनों शेयरों में आपने देखा होगा प्रीवियस ट्रेडिंग सेशन के दौरान काफ़ी शानदार तेजी देखने को मिली थी और साथ में आपने देखा होगा अभी JP Power के रिगार्डिंग एक अपडेट भी आती हुई नजर आई थी कि कंपनी को आपने देखा होगा अभी पीछे का एक एग्रीमेंट था, उस एग्रीमेंट के चलते अब कंपनी को दो सौ चालीस रुपये पे करने होंगे। ठीक है, तो वो एक देखो कंपनी के लिए तो एक नेगेटिव न्यूज़ थी, लेकिन उस टाइम का एग्रीमेंट है, देखो भाई कुछ ना कुछ तो बेनिफिट हुआ है तभी वो एग्रीमेंट होते हुए नजर आया है। तो अब कंपनी को दो सौ चालीस रुपये पे करने हैं और कंपनी ने ये बोला है कि ये चार इंस्टॉलमेंट में आप लोग देखोगे कंपनी अपनी जो पेमेंट है वो करेगी। तो चलिए भाई देखते हैं अब कल के क्या लेवल्स हो सकते हैं, डाटा वगैरह कैसा है, क्या कुछ मोमेंटम स्टॉक के बन सकते हैं और जो अभी के टाइम यूएस मार्केट है वहाँ से क्या कुछ संकेत आ रहे हैं ताकि हमारी इंडियन मार्केट के ऊपर कैसा इफेक्ट आएगा वो वहाँ से पता चलेगा भाई। तो यहाँ पर प्रीवियस ट्रेडिंग सेशन के दौरान बारह करोड़ उनचास लाख के करीब वॉल्यूम आई थी और ये शेयर साढ़े चार परसेंट के करीब हमें भागते हुए नजर आया था। तो चलिए भी सबसे पहले डाटा वगैरह देख लेते हैं, डाटा कैसा है। यहाँ पर आप लोग देखोगे जो आर एस एम है ये forty eight and fifty five के आसपास है, बहुत अच्छी रेंज में है। तो चलिए देख लेते हैं अभी डाटा वगैरह क्या कुछ है। और रही बात क्वार्टर टू रिजल्ट्स की, तो क्वार्टर टू रिजल्ट्स की डेट अभी तक अनाउंस नहीं हुई है। जैसे ही क्वार्टर टू की जो डेट है वो अनाउंस होगी वो आपके साथ जरूर साझा करेंगे। तो चलिए अब देख लेते हैं भाई। तो यहाँ पर आप लोग देखोगे भाई JP Power से रिलेटेड जो डाटा वगैरह देखने को मिला वो कैसा। प्रीवियस क्लोजिंग क्या थी आठ नब्बे, ओपन हुआ आठ पचानवे, फिर नीचे में स्टॉक गया आठ पिचासी तक। ठीक है, फिर उसके बाद जो ऊपर में स्टॉक पहुंचाना भी मार्केट के साथ साथ स्टॉक में जो रैली बनी है ना वो जबरदस्त बनी है। नौ चालीस तक स्टॉक ऊपर में पहुंचा और नौ तीस के आसपास स्टॉक ने क्लोजिंग ली है। इस स्टॉक के अंदर इन दोनों शेयरों में मार्केट के चलते करेक्शन हुई थी पीछे और वो मार्केट के चलते ही फिर से रिकवरी बन रही है। अगर मार्केट कल अच्छी रहेगी तो स्टॉक में भी अच्छे तेजी के संकेत बन सकते हैं, बट जो ए एम ऑर्डर लगा है वो आपको नेगेटिव देखने को मिल रहा है सेलिंग के लिए आठ लाख तिरासी हज़ार क्वान्टिटी के आसपास का। डिलीवरी पोजीशन की अगर बात करें तो तैंतीस परसेंट के करीब। तो चलिए अब देख लेते हैं डाटा भी इस, इसका जो चार्ट है वो। तो यहाँ पर आप लोग देखोगे भी चार्ट्स के जो संकेत है वो तो काफ़ी अच्छे निकलते हुए नजर आए हैं, बट जिस हिसाब से डाटा आया ना वो नेगेटिव आते हुए नजर आए और यूएस मार्केट से भी हमें जो ना अभी नेगेटिव संकेत मिल रहे हैं, वो भी आपको दिखाएंगे। बट यहाँ से स्टॉक ने फिर से अच्छी खासा जो सपोर्ट है वो बनाया है नौ आठ रुपये पैंतीस पैसे के आसपास का। रेजिस्टेंस क्या था नौ रुपये का। अगर स्टॉक नौ रुपये को ब्रेक करके ऊपर में सस्टेन कर गया है और यहाँ पर रहता है तो काफ़ी अच्छी बात रहेगी। ये स्टॉक आपको ऊपर में नौ पैंतालीस से जो ना अभी नौ पैंतालीस के आसपास तो है, ये ऊपर में आपको नौ पचानवे रुपये तक के जो मोमेंट है वो दिखा सकता है, बट मार्केट को साथ देना पड़ेगा भाई। ठीक है, पहले बोल देता हूँ। तो चलिए अब आपको दिखाते भी सपोर्ट आपको पकड़े चलना है अभी के टाइम नौ रुपये का। सेकंड सपोर्ट है आठ पैंतीस का, जो आपको बेस्ट लगे वो आपके लिए सही है। तो चलिए अब देख लेते हैं बाय सेल की मेरी तरफ से कोई रिकमेंडेशन है, मैं बार बार आपको बोल रहा हूँ कोई भी डिसीजन लेना है ना खुद की रिसर्च और एनालिसिस करके लेना। ठीक है, इसमें मेरी कोई जिम्मेदारी नहीं है, कहीं आप कल कहो आपको लॉस हो जाए या फिर प्रॉफिट हो, फिर आप मेरे को जिम्मेदार ठहराओ कि आपकी वजह से ही हुआ, आपकी वजह से ही है।
मैं किसी को नहीं बोल रहा कि स्टॉक में पैसा लगाइए या फिर निकालिए, जो लेवल्स बन रहे हैं चार्ट्स के ऊपर जिनको निकालने नहीं आते हैं उनके लिए लेवल्स मैंने बताए। तो चलिए अब देख लेते भी यूएस मार्केट। तो आपने देखा होगा अभी प्रीवियस ट्रेडिंग सेशन के दौरान भारतीय मार्केट में हमें काफ़ी अच्छा जो तेज़ी है वो देखने को मिली, लेकिन अभी के टाइम जो यूएस मार्केट की क्लोजिंग हमें देखने को मिली थी प्रीवियस ट्रेडिंग सेशन के दौरान वो नेगेटिव थी एक तरफ और एक तरफ पॉजिटिव। नैस्डैक हमें पॉजिटिव क्लोजिंग लेते नजर आया है, लगभग पॉइंट थ्री एट परसेंट की अच्छी तेजी रही है। उसके बाद डाउ जोन्स की बात करें तो ये नेगेटिव गया है one point one two percent के करीब। अगर बात करें यूरोप मार्केट की तो यूरोप मार्केट भी आपको जो है अभी नेगेटिव क्लोजिंग लेते नजर आया, जो कि एक बहुत बड़ा नेगेटिव संकेत साबित हो सकता है। उसके बाद अगर बात करें फ्यूचर तो यहाँ पर देखोगे नैस्डैक फ्यूचर पॉजिटिव चल रहा है, जबकि डाउ जोन्स की बात करें तो ये आपको नेगेटिव दिखाई दे रहा है वन पॉइंट टू टू परसेंट के आसपास। तो यहाँ से थोड़ा इफेक्ट आएगा कल के दिन मार्केट के ऊपर, ध्यान रखना, ठीक है, नेगेटिव इफेक्ट। तो चलिए अब देखते हैं सेकंड स्टॉक। तो यहाँ पर आप लोग देखोगे सबसे शानदार जो तेजी हमें देखने को मिले वो जयप्रकाश एसोसिएट्स में, क्योंकि भी स्टॉक में भी काफ़ी बड़ा फॉल बना था मार्केट में करेक्शन के चलते। जैसे मार्केट में रिकवरी आई तो ये शेयर भी आपको जो है एक ज़बरदस्त रैली दिखाते हुए नजर आया है, लगभग तेरह परसेंट के करीब की तेजी। और वॉल्यूम जो आई है वो आप लोग देख ही रहे हो भाई, दस करोड़ इक्यानवे लाख के करीब हाई वॉल्यूम भी हमें देखने को मिली है। इस वॉल्यूम का भी असर हमें स्टॉक के ऊपर देखने को मिला है। R S I M F I की बात करें तो एम एफ आई इसका सिक्सटी नाइन और आर एस आई इसका फिफ्टी एट के आसपास है। तो चलिए भी देख लेते डाटा वगैरह कैसा है और चार्ट्स पर आगे के क्या कुछ मोमेंटम ये स्टॉक हमें दिखा सकता है। और इसने पीछे बहुत शानदार रिटर्न्स निकाल कर दिए हैं, बहुत अच्छे रिटर्न्स स्टॉक ने निकाल कर दिए हैं। अभी के टाइम आप लोग देखोगे भी क्या मोमेंटम इसके बन सकते हैं चार्ट्स के ऊपर। अगर बात करें डाटा की तो यहाँ पर आप लोग देखोगे भी तेरह रुपये पच्चीस पैसे ये हमें जो ना अभी तेरह रुपये पंद्रह पैसे के आसपास क्लोजिंग लेते नजर आया था, ठीक है। ओपन हुआ था ग्यारह पैंसठ, प्रीवियस क्लोजिंग क्या थी इसकी, सॉरी ओपन हुआ ग्यारह पिचासी पर, प्रीवियस क्लोजिंग थी ग्यारह पैंसठ। फिर स्टॉक नीचे में गया ग्यारह पिचहत्तर तक और फिर हाई जो रहा है वो आपके सामने है भाई, तेरह रुपये साठ पैसे का स्टॉक ने हाई लगाया, क्लोजिंग तेरह पंद्रह के आसपास हुई है। ऐसे में मार्केट प्राइस के ऊपर यहाँ पर बाय ऑर्डर है पिचासी साढ़े पिचासी हज़ार क्वान्टिटी का। डिलीवरी पोजीशन की अगर बात करें तो थर्टी पॉइंट वन परसेंट के thirty point eight zero percent के आसपास डिलीवरी उठी है। तो डिलीवरी भी कुछ खास नहीं उठी है, छोटा सा बाय ऑर्डर आया है, लेकिन यहाँ से तो है तो ये तो पॉजिटिव संकेत, बट मार्केट का बहुत ज़्यादा इफेक्ट रहेगा भाई, ध्यान रखना। तो चलिए देख लेते हैं चार्ट इसका भी। तो यहाँ पर आप लोग देखोगे स्टॉक ने काफ़ी अच्छा सपोर्ट बनाया है भाई इस लेवल के ऊपर, ठीक है। तो यहाँ से अगर स्टॉक में फिर से रिकवरी बनी है बहुत अच्छी बात है, लेकिन आपको सपोर्ट पकड़ के चलना चाहिए बारह पैंतालीस का, ठीक है। बारह पैंतालीस का सपोर्ट है ना भी यहाँ पर आप लोगों ने देखा होगा पीछे भी स्टॉक ने यहाँ पर रेजिस्टेंस बनाया था इसको, ठीक है। यहाँ पर बारह पैंस बारह पैंतालीस का सपोर्ट बहुत ज़्यादा ठीक रहेगा। तेरह रुपये बीस पच्चीस के, तेरह रुपये बीस पंद्रह के आसपास ये अभी के टाइम है। और ऊपर में आई थिंक आपको जो है अभी चौदह तिरपन के भी लेवल दिखा सकता है अगर मार्केट में अच्छा खासा मोमेंटम बनता है तो। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। बाय सेल की कोई रिकमेंडेशन है नहीं, कोई भी डिसीजन लेना खुद की research analysis. And thank you for watching the video.